हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है BPSC प्रश्नावली में, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग बिहार के current affairs के बारे में पढ़ने वाले हैं, साथ में कुछ ऐसे भी क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट होगा उसको भी हम लोग इसमें देखने वाले हैं। तो बने रहिए फ्रेंड्स वीडियो के अंत तक। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड में भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मात्र चौदह से पंद्रह मिनट में मैं पचास से ज़्यादा क्वेश्चन को आपके सामने रखने वाला हूँ। तो चलिए देखिए आपकी स्क्रीन पर आइए पहला क्वेश्चन। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन लिखा हुआ है, बिहार के कितने जिलों को भूमि सम्मान से सम्मानित किया गया है? यानी बिहार के ऐसे कितने जिले हैं जिनको भूमि सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा पांच जिलों को, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा पांच जिलों को भूमि सम्मान से सम्मानित किया गया, ठीक है। चलिए बिहार के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। चुनाव नज़दीक है इसलिए थोड़ा सा ये जानकारी होना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में, बीपीएससी एग्जाम में आपसे पूछ सकता है, ठीक है। तो प्रमंडल की बात करते हैं तो बिहार का जो प्रमंडल है कितने हैं, नौ है। अनुमंडल की बात करते हैं फ्रेंड्स तो आपके सामने आपको देखने के लिए मिल जाता है एक सौ एक, ठीक है। प्रखंड की बात करते हैं तो पाँच सौ चौंतीस है। लोकसभा की सीट कितनी है, चालीस है। विधानसभा की दो सौ तिरालीस है। राज्यसभा की सोलह है और विधान परिषद की पचहत्तर है। एक बार फिर से आप फटाफट देख लीजिए फ्रेंड्स, प्रमंडल कितने हैं, नौ, ठीक है। प्रमंडल कितने हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं नौ है। अनुमंडल कितने हैं, एक सौ एक। प्रखंड कितने हैं, पाँच सौ चौंतीस। लोकसभा की सीट कितनी है, चालीस है। विधानसभा दो सौ तिरालीस, राज्यसभा सोलह, विधान परिषद पचहत्तर, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा फ्रेंड्स, थावे फेस्टिवल बिहार के किस जिले में मनाया गया है? अभी हाल ही में थावे फेस्टिवल महोत्सव मनाया गया था, बिहार के किस जिले में मनाया गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा गोपालगंज में, ठीक है फ्रेंड्स, गोपालगंज में थावे फेस्टिवल। चलिए अगले प्रश्न पाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर है अगला सवाल, माता सीता, ठीक है, माता सीता की प्रतिमा दो सौ इक्यावन फीट की कहाँ पर बनाई गई है? देखिए इस प्रश्न में आप ऐसे भी दे सकते हैं फ्रेंड्स कि जो सीता माता की प्रतिमा बनाई गई थी वो कितने फीट की है, ऐसे भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है। तो यहाँ पर मैंने इसको ऐड कर दिया है। तो जो माता सीता माता की जो प्रतिमा है दो सौ इक्यावन फीट की, ठीक है, कहाँ पर बनाई गई है? तो सीता माता है इसलिए सीतामढ़ी में बनाई गई है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न सेम उसी तरह से, छह मंजिला बापू टावर, यानी कि आपसे प्रश्न ये भी पूछ सकता है फ्रेंड्स यहाँ पर कि जो बापू टावर है कितने मंजिला है? तो छह मंजिला बापू टावर जो 120 फीट का है। आपसे ऐसे भी प्रश्न पूछ सकता है कि जो बापू टावर है वो उसकी ऊंचाई कितनी है, ठीक है, तो 120 फीट, उसको भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है, ठीक है, कहाँ पर बनाया गया है, यानी कि छह मंजिला बापू टावर जो 120 फीट का है कहाँ पर बनाया गया है? तो आपको या, याद रखना फ्रेंड्स, आपका आंसर हो जाएगा गर्दनी बाग। कहाँ पर है ये? पटना में है। या सिर्फ पटना भी देगा तो भी सही है और गर्दनी बाग दे देता है तो भी आप ट्रिक मार लेंगे, ठीक है।
प्रश्न एक बार फिर से समझ लीजिए, छह मंजिला बापू टावर जो 120 फीट का है कहाँ पर बनाया गया था? गर्दनी बाग पटना में। अगला प्रश्न आपके सामने फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं, नीति आयोग द्वारा जारी एक्सपोर्ट इंडेक्स, एक्सपोर्ट इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है ना, आयात निर्यात, ठीक है, उसके बारे में बात कर रहा है। तो नीति आयोग द्वारा जारी एक्सपोर्ट इंडेक्स में बिहार को देश में कौन सा स्थान मिला है, यानी जो बिहार का देश में कौन सा स्थान है, यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट में, तो जो एक्स, एक्सपोर्ट इंडेक्स में बिहार को, ठीक है, कौन सा स्थान मिला है, तो आपका आंसर हो जाएगा बाईसवां स्थान, ठीक है। पहला स्थान किसको मिला है? यहाँ पर आप देख सकते हैं तमिलनाडु को मिला है फ्रेंड्स। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, इसे भी आपको याद रखना है। मैंने कहा था ना कि करंट अफेयर के साथ साथ कुछ ऐसी भी चीजें होगी जो इंपॉर्टेंट होगी, मैं आपके सामने रखने वाला हूं। तो पहला जो स्थान किसको मिला है, किसका पहला स्थान? नीति आयोग द्वारा जारी एक्स, एक्सपोर्ट इंडेक्स में बिहार का देश में कौन सा स्थान है, तो बाईसवां है। पहला स्थान किसका है? तो पहला स्थान तमिलनाडु का है, ठीक है फ्रेंड्स। नीति आयोग के उपाध्यक्ष की बात करते हैं तो सुमन बेबी हैं, याद रखिएगा कौन बेबी? सुमन बेबी, ठीक है। सी सीईओ कौन है? नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो आप याद रखिएगा बीबी आर बीवीआर सुब्रमण्यम। कौन है? बीवीआर सुब्रमण्यम है। गठन कब होता है नीति आयोग का? 1 जनवरी 2015 को, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए एक बार फिर से फटाफट देख लीजिए, नीति आयोग, नीति आयोग की बात करते हैं द्वारा जारी एक्सपोर्ट इंडेक्स में बिहार का कौन सा स्थान है? तो बाईसवां है। पहला स्थान किसका है? तमिलनाडु का। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेबी हैं। सी सीईओ कौन है? बीवीआर सुब्रमण्यम है। और गठन कब हुआ था नीति आयोग का? तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 जनवरी 2015 को। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अगले प्रश्न पाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर है अगला क्वेश्चन। बिहार सरकार ने मुखिया से सरपंच तक, मुखिया से लेकर सरपंच तक, ऐसा क्यों है? क्योंकि बीच में जो भी छोटे मोटे लोग आते हैं, मुखिया से लेकर के सरपंच, सरपंच के बीच में जो लोग भी आ गए, ठीक है, उन सभी का भत्ता कितना तक बढ़ाने का निर्णय लिया है बिहार सरकार ने, ठीक है। बिहार सरकार ने मुखिया से लेकर सरपंच तक सभी का भत्ता कितना तक बढ़ाने का निर्णय लिया है? तो आपका आंसर हो जाएगा 100% तक। कितना सही होगा वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन फिलहाल में उन्होंने वादा किया है कि 100% तक मैं आपका भत्ता क्या करूंगा, बढ़ा दूंगा, ठीक है। बर्ड रिंगिंग स्टेशन काफी इंपॉर्टेंट है। बर्ड रिंगिंग स्टेशन कहां पर बनाया गया है?
ठीक है, आपका आंसर हो जाएगा भागलपुर में। कहाँ पर फ्रेंड्स? भागलपुर में। बर्ड रिंगिंग स्टेशन कहाँ पर बनाया गया है? भागलपुर में। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बिहार का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कौन सा है? अगर हम बिहार का सबसे बड़ा हवाई अड्डा की बात करते हैं तो जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा पटना में। ठीक है, इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। बिहार का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कौन सा है? जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा कहाँ पर है? पटना में है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार में स्थापित होने वाला पहला बैंक कौन सा है? यानी बिहार में सबसे पहला बैंक बैंक कौन सा स्थापित हुआ था? तो आपका आंसर हो जाएगा इलाहाबाद बैंक। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। बिहार में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? ठीक है, मैंने कहा था ना कि करंट अफेयर के साथ साथ जो भी कुछ इंपॉर्टेंट होगा उसको भी मैं आपको बताते चलता हूँ। तो बिहार में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो आपका आंसर हो जाएगा कोसी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं हाल ही में बिहार का मलमास मेला कहाँ पर लगा था? ठीक है, बिहार में हाल ही में मलमास मेला कहाँ पर लगा था? तो आपका आंसर हो जाएगा राजगीर में। कहाँ पर लगा था फ्रेंड्स? राजगीर में लगा था। कैसा मेला? मलमास मेला। अगला प्रश्न है, शयनयान मुद्रा में यानी कि सोते हुए, ठीक है, बौद्ध की, भगवान बौद्ध की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर हुआ है? यानी सोते हुए भगवान जो बुद्ध है उनकी प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर हुआ है? तो बोध गया में, या गया में भी आप कह सकते हो, चाहे बोध गया में कह सकते हैं, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं, गया में रबर डैम किस नदी पर बनाया गया? इसको आप ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि रबर डैम कहाँ पर बनाया गया है, तो गया में भी हो जाएगा आंसर। और गया में रबर डैम किस नदी पर बनाया गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा फल्गु नदी। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा आपका? फल्गु नदी। यानी गया में रबर डैम किस नदी पर बनाया गया है, तो आपका आंसर है फल्गु नदी पर। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पाते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने देश के सबसे बड़े परीक्षा केंद्र बापू परीक्षा परिसर, यानी कि जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, देश के सबसे बड़े परीक्षा केंद्र बापू परीक्षा परिसर का उद्घाटन किस जिले में किया है? ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा पटना में। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न की बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राकृतिक आपदा का संकेत देने वाला कौन सा ऐप है? इसे आप ऐप भी कह सकते हो या फिर लॉकेट भी आप कह सकते हो। ठीक है, यानी कि प्राकृतिक आपदा, प्राकृतिक आपदा मतलब भूकंप वगैरह या फिर जो प्राकृतिक आपदाएं आती हैं तो उसका संकेत देने वाला कौन सा जो लॉकेट है वो बताएगा आपको। लॉकेट एक गले में पहनने जैसा रहेगा तो वो बताएगा। तो उसका नाम क्या है? नीतीश उसका नाम है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, बिहार में सबसे बड़ा रामायण मंदिर किस जिले में बनाया जा रहा है? यानी कि रामायण मंदिर बनाया जा रहा है बिहार में सबसे बड़ा, और ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो आपका आंसर हो जाएगा पूर्वी चंपारण में, ठीक है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, पूर्वी चंपारण में जो रामायण मंदिर है उसको बनाया जा रहा है। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा फ्रेंड्स, बिहार में दूसरा तारामंडल कहाँ पर बनाया जा रहा है? यानी कि दूसरा तारामंडल की बात करते हैं तो दरभंगा में बनाया जा रहा है। यानी कि बिहार में दूसरा तारामंडल कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो प्रयागराज में। अगर पहले तारामंडल की बात करते हैं फ्रेंड्स तो प्रयागराज में है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर, बिहार में दूसरा दूसरा चिड़ियाघर कहाँ पर बनाया जा रहा है? प्रथम चिड़ियाघर की बात करेंगे तो कहाँ पर है फ्रेंड्स? ठीक है, अगर हम प्रथम चिड़ियाघर की बात करेंगे तो पटना में है, ठीक है। पटना में चिड़ियाघर है जिसका नाम पहले नाम संजय चिड़ियाघर था, ठीक है, बाद में उसको बदल करके पटना चिड़ियाघर कर दिया गया है। तो पहला जो चिड़ियाघर है वो पटना में, और दूसरा कहाँ पर बनाया जा रहा है फ्रेंड्स? यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपका आंसर हो जाएगा अररिया में। तो बिहार में दूसरा चिड़ियाघर अररिया में बनाया जा रहा है। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, स्वतंत्रता दिवस 2023 के अवसर पर पटना के गांधी मैदान में आयोजित समारोह में किस विभाग की झांकी को पहला स्थान मिला है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वतंत्रता दिवस 2023 के अवसर पर पटना के गांधी मैदान में आयोजित समारोह में किस विभाग की झांकी को पहला स्थान मिला है? तो आपका आंसर हो जाएगा कृषि विभाग की झांकी को, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न बात है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन रहा, किस साहित्यकार को, यानी कि वो कौन से साहित्यकार हैं जिन्हें राजेंद्र प्रसाद शिखर सम्मान से सम्मानित किया गया है? यानी राजेंद्र प्रसाद शिखर सम्मान से सम्मानित किया गया है, वो कौन से साहित्यकार हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा विश्वनाथ प्रसाद तिवारी को। विश्वनाथ प्रसाद तिवारी को, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद शिखर सम्मान से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन आपके सामने फ्रेंड्स यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है, बिहार के किस जिले के छात्र प्रवण ने, बिहार के किस जिले के छात्र प्रवण ने पंद्रह वर्ष की आयु में टच स्क्रीन वाला इन्वर्टर बना दिया है? यानी कि पंद्रह वर्ष उसकी आयु है लड़के की, ठीक है, जो प्रवण नाम है उसका, और पंद्रह वर्ष की आयु है, उसने टच स्क्रीन वाला इन्वर्टर बना दिया है। तो आपका आंसर हो जाएगा पटना के रहने वाले हैं ये, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं, बिहार बजट 2024-25 के लिए कितने, सॉरी कितने नहीं, किसने बजट पेश किया था, ठीक है, यहाँ पर कि किसने हो जाएगा, किसने बजट पेश किया था, तो आपका आंसर हो जाएगा सम्राट चौधरी ने, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिहार के किस जिले के मोहम्मद हुसैन को, ठीक है, बिहार के किस जिले के मोहम्मद हुसैन को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? यानी कि बिहार का वो कौन से जिले के हैं मोहम्मद हुसैन जिनको प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा पटना के रहने वाले हैं वो, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न बातें हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पटना कितने जिलों के साथ अपनी सीमा साझा करता है? ठीक है, ये साझा होगा जो पटना है फ्रेंड्स, ठीक है, कितने जिल, जिलों के साथ अपना जो साझा करता है, तो आपका आंसर हो जाएगा ये साझा है, ठीक है, करता है तो नौ जिलों के साथ जो सीमा बनाता है, ठीक है, पटना। अगला प्रश्न है, बिहार में गंगा कितने जिलों से होकर के गुजरती है? अगर बिहार की बात करते हैं तो जो गंगा है वो कितने जिलों से होकर के गुजरती है? तो आपका आंसर हो जाएगा बारह जिलों से। अगला प्रश्न आपको देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा फ्रेंड्स, बिहार जाति सर्वेक्षण के आंकड़े कब प्रकाशित किए गए थे? यानी कि बिहार जाति सर्वेक्षण, यानी कि जो जाति के अनुसार जनगणना हुई थी उसका जो आंकड़ा था कब प्रकाशित किया गया था? तो आपका आंसर हो जाएगा दो अक्टूबर 2023 को, यानी कि गांधी जयंती के दिन ही इसको प्रकाशित किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा फ्रेंड्स, प्रीति ने भुवनेश्वर में आयोजित, प्रीति एक लड़की है, भुवनेश्वर में आयोजित राष्ट्रीय स्तर की रग्बी खेल में स्वर्ण पदक अपने नाम किया है, ठीक है। यह कहाँ के रहने वाली हैं? यानी कि प्रीति भुवनेश्वर में आयोजित राष्ट्रीय स्तर की रग्बी खेल में स्वर्ण पदक हासिल किया है, ये कहाँ की रहने वाली हैं? ये मुजफ्फरपुर की रहने वाली हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, याद रखिएगा इसे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पाते हैं। अगला प्रश्न आपको देखने के लिए मिल जाएगा आपके सामने यहाँ पर, जाति आधारित जनगणना करने वाला पहला राज्य कौन सा है? जाति आधारित जो जनगणना हुई है फ्रेंड्स, वह पहला राज्य कौन सा है? तो आपका आंसर हो जाएगा बिहार पहला राज्य है। जाति आधारित जनगणना करने वाला दूसरा राज्य कौन सा है? तो आपका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है फ्रेंड्स, जाति आधारित जनगणना के अनुसार बिहार का वर्तमान में लिंगानुपात कितना है? यानी जाति आधारित जन, जो जनगणना हुई है उसमें बिहार का जो लिंगानुपात है कितना है फ्रेंड्स? नौ सौ तिरपन है। अगला प्रश्न आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा फ्रेंड्स, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना है? यानी 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का लिंगानुपात कितना है? 918 है, ठीक है, इसे भी आपको याद रखना है। बिहार का जनसंख्या घनत्व तो कितना है? तो 1106 बिहार का जनसंख्या घनत्व है, इसे भी आपको याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न पाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, बिहार के किस जिले में सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व है? अगर जिला की बात करते हैं, बिहार के किस जिले में सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व है, तो आपका आंसर हो जाएगा शिवहर, ठीक है, 1880। अगला प्रश्न की बात करते हैं, यहाँ पर बिहार के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या घनत्व है? सबसे ज्यादा की बात हो गया तो सबसे कम की भी बात हो जाए तो कैमूर में, ठीक है, चार सौ अट्ठासी, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है फ्रेंड्स, बिहार के किशनगंज जिले से कौन स्विट्जरलैंड के जिनेवा में विश्व युवा शिखर सम्मेलन 2023 में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? यानी कि बिहार के किशनगंज से कौन ऐसे हैं जो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में विश्व युवा शिखर सम्मेलन 2023, ठीक है, में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? तो आपका आंसर हो जाएगा रोशनी परवीन। याद रखिएगा फ्रेंड्स, क्या नाम है? रोशनी परवीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य के मिर्चा धान ये या फिर मिर्चा चावल भी आप कह सकते हो, ठीक है, मिर्चा धान या फिर मिर्चा चावल को भौगोलिक संकेतन यानी जीआई टैग, ठीक है, मिला है? तो आपका आंसर हो जाएगा बिहार। अगला क्वेश्चन आपको देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा फ्रेंड्स, बिहार के किस जिले में जीविका दीदियों का पहला मखाना उद्योग खुलेगा? यानी जो जीविका दीदियां हैं उनका पहला मखाना उद्योग कहाँ पर खुलेगा, बिहार के किस जिले में? तो आपका आंसर हो जाएगा सहरसा में, ठीक है। एक बार फिर से प्रश्नों को समझ लीजिए, बिहार के किस जिले में जीविका दीदियों का पहला मखाना उद्योग खुलेगा? तो आपका आंसर हो जाएगा सहरसा में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये रहा आज का वीडियो, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, ठीक है, अगले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। तब तक आप अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Bye bye.